वेलकम तो आकास InfoDeck वीडियो टुटर्स मैं सल्फ आकास पढ़िया आव वीडियो निंदर आपने फ्लेश मा बे टेक्स बोक्स मा जे नंबर होये यहनों सम गीते करो ए जो इसू तो स्टार्ट करिए फ्लेश डॉक्यूमेंट डिजाइन करेश हो आपना टेक्स बोक्स तो निया स्टाटिक टेक्स छे टेक्स ना ट्रॉन टाइप यहां स्टाटिक छे यहां आपने लाइश हो नंबर वान बीजू लाइए नंबर टू यूजर जोड़े दी वाल्यू लाइब ही चैना मैं आपने लाइश हो इन्पूट टेक्स ना आपने प्रॉपर अलाइन्मेंट साट कर दाइए अन्य बार्डर तमार अगर सो कर भी होए तो सिलेक करें न अइन्य आप्सन आपे प्रॉपर जोडर आउरांड टेक्स्ट अब आपने लाइश हो एक बटन गॉमन लाइब्रेरी माद बटन जानी इन्दर फर्स बटन जाचे बटन बारनी इन्दर यह आपने लाइले अप विःञें तेक्सबोक्स बाल्युस भी डायनामिक टेक्स बोक्स लवाँ पर से केमके रन टेम आपडे अनी वैल्यू एमाँ सो करवानी चे तो डायनामिक टेक्स लाइसु अन्य आपडे बॉटम नी अंदर मुख्य दरीए आपड़ा M आपड़े border बतानी चरूर न थी तो आपड़े डिलीट करी देए तो अवे जे छे instance नेम आपपानू काम स्टार्ट करिये तो अन्या आपी आपड़े आपड़े यह यह तमारे जे भी तमारे इंस्टंस नेम आपड़े मेक स्टार के keyword ना होए तो यहना मदेऊ के डिफ्रें नेम आपीस na1 बीजु आपिस na2 and ants तो आज इंस्टन्स नहीं na and 2 and ants अबे बटन नी action script मा जहीं है आपड़े action script लखी सू बटन जहें छे एले on release अबे तमारी यहां variable define करवा पड़ से तो variable define करवा माटे where जह keyword छे mn1 equals to number बीजु लाइस हूँ आपड़े n1, n2, n3 जहने हूँ copy paste करो छो and rename अबे text box नहीं value जह छे यह आपड़े user जोड़े दी लेवानी छे तो एना माटे आपड़े वेरियाबल जे लिदा जे mn1 equals to number by default तम्हें जे text box माँ entry करो यह string होए तो आपड़े string ने आपड़े convert गरे सूँ number मा तो bracket number and जे text box नहा माँ तो आपड़ो na1.text यह जीते n2 copy-paste अन्य बन्ने नो sum करो ओ छे तो एन 3 equals to n1 plus n2 अन्य वेल्यू आपड़े बताओ नी छे आपड़े ने आपड़े करी सूँ ans.text equals to n3 अब़े अपड़े n3 नहीं या number माँ पर ओ छे ते text box में तमने कि तो string होए छे तो number माँ आपड़े ने शुकरो पर से to string s capital जे जनी इंदर and semicolon फ़र एक वार n1 variable नी दो n1 n2 n3 data type number n1 equals to text box 2 ने आपड़े convert करी नंबर माँ text box 2 ने भी convert करी नंबर माँ and n3 equals to n1 plus n2 sum कराई ने ans.text ने आपड़े 2 string माँ convert करिया चाँ अब रन करिया program 10 20 it's 30 तमे 100 करो 120 200 300 आँ हतु एक डेमो कि तमे भी text box नी value नो sum करी ने 3rd text box मा बताई सको आज program ने तमे अलग अलग रीते करी सको जहीते तमारे 2 subject ना marks लेवाना चे और ये marks नों तमारे calculation कराना चे तमारे 2 subject लो 4 subject लो सेम रहे से arithmetic operation कोई भी हुआ तमारे रहू कि दू हुआ sum चे addition multiplication division ये भी तमे चार अलग लग बटन मुकीन है ये ना formula तमे चेंज करी सको जहो में जहे छे आप ग्राम येंदर के value के लेवानी इवन employee नी तमने salary count करानी की थी हुआ के HR calculation करो DA कट करवानू है ये बदू तमे भी आमार करी सको जहो तो main जह चेंज आप ग्राम ना base जहतो के text box नी value नो कीते use करो और येने कीते answer सो करो जह आपड़ा वीडियो मा जोई for more video tutorial contact Akas Info Deck our contact number is 972-82654 website is akasinfotech.co.in and FB page is akasinfotech thank you